और नीचे में हर, क्या होगा, अंस और हर, देखे अभी सावन का महिना भी चर रहा है, यहां पर आप हर हर महादेव करके हर को याद लख लिजेगा, ठेक हर से प्रारम करेंगे और हर से हम अंत करेंगे, जैसे दिखे, सुरू मैं मैं लिखूँँगा हर, थोड़ा दूर में और बटे कच्चीन लगाके नीचे में भी लिखूँँगा मैं हर, हर उपर में लिखा, तो नीचे में हर का स्क्वाईर, अब हर यहाँ पर सुरू में और अंत में भी हर आयर, बीच में दिख रहा है, वहाँ आप अंस लगा दीजे, यह हो जाएगा आपका अंस, यह हो जा लाएंगे D by DX और यहां लगा दीजै एक माइनस का चिन है बन गया सुत्र क्या कठी लगाइं आपको हर से प्रारंब करेंगे हर से अंथ करेंगे प्रारंब अंथ फिर निचे में हर के स्कौयर बीच में आप अंस अरॉंस लगाएं दोनों अंस के बीच में minus हर और अंस के बीच में dy dy dx है तो इस प्रकार ये भागफ़ल का फर्मूला बनता है जो इस सुत्र के माध्यम से याद रखेंगे तो आप इसको कभी नहीं भूलेंगे कभी भी नहीं भूलेंगे इसको आप